पूरे तीन साल गुजर चुके थे, दोनों की सिर्फ फोन कॉल पर बातचीत होती थी क्योंकि लड़का दुबई में रहता था और लड़की गांव में रहती थी। और तीन साल के बाद दुबई से वो लड़का अपनी नाबालिग सत्रह साल की प्रेमिका से मिलने के लिए आ रहा था। वो दुबई से फ्लाइट से सफ़र करता है, रात दिन सफ़र कर कर जब अपनी सत्रह साल की प्रेमिका से मिलने के लिए उसके कमरे में पहुंचता है, उससे मिलता है जाकर, तो फिर आधी रात को सत्रह साल की प्रेमिका उसकी हत्या कर देती है। और हत्या करने के बाद अपने ही प्रेमी के, जो दुबई से उससे मिलने के लिए आया था तीन साल से, जिससे प्रेम कहानी चल रही थी, उसके वो इक्कीस टुकड़े करती है और उन टुकड़ों को अलग-अलग जगह ले जाकर फेंक देती है, टुकड़ों को ठिकाने लगा देती है। लेकिन सिर्फ एक गलती की वजह से वो पकड़ी जाती है। लेकिन बड़ा सवाल ये कि आखिर जिस लड़के से वो तीन सालों से बातचीत कर रही थी, जो लड़का दुबई से उसके गांव मिलने के लिए आया था, उसी प्रेमी की उसने हत्या क्यों की? आखिर क्या वजह थी कि तीन साल के बाद जिस लड़के से मुलाकात हुई उसका कत्ल कर दिया? ये जो कहानी है, ये जो घटना है, शायद इसको सुनकर आपका कलेजा बैठ जाए, क्योंकि अभी तक जितनी भी घटनाएं सुनी थी वो सिर्फ लड़कों ने लड़कियों को मारा था, अपनी प्रेमिकाओं की हत्या की थी, पत्नी की। लेकिन आज एक प्रेमिका ने ही अपने प्रेमी की हत्या कर दी और हैरत की बात कि उसने टुकड़े भी किए। तो इस घ-, इस घटना को थोड़ा शुरू से जानेंगे आखिर तक, तो चलते हैं और जानते हैं पूरा मामला। तो दोस्तों, मेरा नाम माज है, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे। और कुछ दिनों से हमारी वीडियो नहीं आई है तो शायद आपने मिस किया हो या ना किया हो, मुझे तो नहीं पता, लेकिन जिस जिसने मिस किया हो वो नीचे जाकर एक कमेंट्स कर दे। अगली वीडियो में मैं उसके कमेंट्स को पढ़ूंगा भी, उसका नाम लूंगा, और कोई भी सवाल हो आपका तो जवाब भी दे, मतलब सवाल भी कर सकते हैं, उसका जवाब भी मैं अगली वीडियो में दूंगा। और वीडियो इस वजह से नहीं आ रही थी कि मैं कुछ काम के सिलसिले में बाहर गया था और एग्ज़ाम भी चल रहे हैं, फिलहाल में लॉ के एग्ज़ाम चल रहे हैं। तो आज की जो घटना है, घटना की तरफ बढ़ते हैं। घटना छत्तीसगढ़ के कोरबा ज़िले की है और वहीं का एक गांव है गोपालपुर गांव। दस जुलाई को गांव के बाहर कुछ बोरियां पड़ी हुई थी और एक स्कूल का बैग पड़ा हुआ था। स्कूल का जो बैग था वो जैसे किसी बच्चे का बैग होता है वैसा बैग था। गांव के लोग उस रास्ते से गुजर रहे थे तो गांव के लोगों को बदबू सी लगती है, झाड़ियों में देखते हैं तो वहीं पर स्कूल बैग था। गांव के लोग थे, उनको शक तो होता है, लेकिन वो सोचते हैं कि पुलिस को सूचना देने से पहले एक बार खुद खोल कर देख लेते हैं कि भला इस बैग के अंदर क्या है, या फिर हो सकता है कोई जानवर वगैरह हो। लेकिन सवाल ये भी था कि एक स्कूल का बैग जो बिल्कुल नया है, चमचमा रहा है, उसके अंदर कोई मरा हुआ जानवर कैसे फेंक देगा। तो गांव के लोग जैसे ही थोड़ा सा खोलते हैं, अंदर से एक हाथ दिखता है और गांव के लोगों की चीख निकल जाती है। फौरन चेतमा थाना पुलिस को सूचना दी जाती है। थाने की पुलिस मौके पर पहुंचती है और बड़े-बड़े अधिकारियों को जब पता चलता है कि एक स्कूल बैग में एक हाथ मिला है तो मौके पर एसएसपी, एसपी सब मौके पर पहुंचते हैं। अब सवाल ये था कि ये जो हाथ था ये किसका है और ये स्कूल बैग भला यहाँ पर कौन फेंक कर गया है।
जब उसको हाथ को निकाला जाता है तो वहीं हाथ के पास एक टुकड़ा सा भी था, कागज़ का टुकड़ा। मतलब लग रहा था कि किसी ने हाथ को बांके से काटा है और काटते टाइम ही ये जो कागज़ का टुकड़ा है वो हाथ के साथ ही कट गया होगा। जब उस कागज़ के टुकड़े को ठीक से देखा जाता है तो उस पर फ़ोटो लगा हुआ था, मतलब वो एक पासपोर्ट का एक कागज़ का टुकड़ा था। फ़ौरन पुलिस उस कागज़ के टुकड़े को रख लेती है क्योंकि अब जो शिनाख्त होनी थी वो इसी टुकड़े से होनी थी। उस कागज़ के टुकड़े की शिनाख्त की जाती है, पता किया जाता है कि आखिर किसका पासपोर्ट है, क्योंकि खून से वो रंग गया था पूरा। जब देखते हैं तो पता चलता है कि मोहम्मद वसीम का पासपोर्ट है, वसीम खान का पासपोर्ट है। वसीम खान के बारे में पता किया जाता है। वसीम खान के बारे में जब पुलिस पता करती है तो पता चलता है कि वो रांची का रहने वाला है। और एक जुलाई को वसीम खान सऊदी से दिल्ली आया था और दिल्ली आने के बाद उसका कुछ नहीं पता चला। फ़ौरन परिवार वालों को सूचना दी जाती है, परिवार वालों से पता किया जाता है। परिवार वाले बोलते हैं कि हमें नहीं पता, वो तो रांची से सऊदी में है, सऊदी से दुबई, और दुबई में ही वो जॉब करता है, दुबई में वो रहता है, लेकिन वो यहाँ पर आया हमें नहीं पता, क्योंकि वैसे वो जब भी आता है हमें बताता है, लेकिन भला हमें बिना बताए वो कैसे आ गया। परिवार वालों के दिमाग में ये भी सवाल था। परिवार को जब पता चलता है कि उनके बेटे के टुकड़े मिले हैं, पुलिस और टुकड़ों को ढूंढने में लगी हुई थी। वहीं अब पुलिस पता करती है कि एक जुलाई को जब ये यहाँ पर आया है तो इसकी फ़ोन कॉल पर किससे बातचीत हुई है, किससे बात नहीं हुई। तो उसी पर जिस नंबर से इसकी बराबर बातचीत हुई थी वसीम खान की, एक जुलाई से लेकर दो जुलाई तक, दो जुलाई को फ़ोन बंद हो गया था और जो बॉडी के टुकड़े देखकर लग रहा था वो भी दो जुलाई के लग रहे थे कि दो जुलाई को हत्या की है और उसके बाद इस बैग को फेंका है। पुलिस अब नंबर को ट्रेस करती है, जिस नंबर पर ज़्यादा बातचीत हुई थी उस नंबर के बारे में पता करती है, तो वो नंबर रेहाना का निकलता है। और रेहाना जो थी वो छत्तीसगढ़ के कोरबा ज़िले की ही रहने वाली थी। परिवार वाले रेहाना के घर पहुंचते हैं डिटेल्स निकालकर, और सवाल ये भी था कि वसीम खान यहाँ पर क्यों आया था। पुलिस ने जब डिटेल्स देखी तो देखकर ये पता चला था कि ये जो रेहाना है ये वसीम खान की गर्लफ्रेंड होगी, और गर्लफ्रेंड नहीं शायद वसीम खान को मारा है। जब रेहाना के परिवार वालों के पास पहुंचते हैं, उसके बारे में पता करते हैं, तो पता ये चलता है कि रेहाना के परिवार ने उसको बेदखल कर दिया है। वो अलग रहती है अपने प्रेमी राजा के साथ जिसकी उम्र तेईस साल है, और उसी के साथ वो लिव इन में रहती है। पुलिस को जब ये पता चलता है, पुलिस फ़ौरन जो नंबर की लोकेशन से पता कर कर और रेहाना और उसके प्रेमी राजा को गिरफ्तार कर लेती है। रेहाना को जब गिरफ्तार किया जाता है तो उसकी उम्र महज सत्रह साल थी, नाबालिग थी। और जब तीन साल पहले ही रेहाना के परिवार ने पंद्रह साल की उम्र में उसको बेदखल कर दिया था। बेदखल की वजह ये थी कि वो राजा से बात करती थी, अलग अलग लड़कों से उसके संबंध थे, नशा करती थी, और यही वजह थी कि उसके परिवार ने उसको भगा दिया।
अब पुलिस रेहाना को गिरफ्तार करती है, राजा को उन दोनों से पूछताछ करती है कि जो ये वसीम था, वसीम खान था, जिसको तुमने दुबई से यहाँ पर बुलवाया था और वो तुम्हारे पास था, कोरबा ज़िले में ही तुम्हारे कमरे पर था, तो वो कहाँ गया, उसके साथ तुमने क्या किया। जब रेहाना से सख्ती से पूछताछ की जाती है तो दोनों ही टूट जाते हैं और बोलती है कि हाँ, मैंने ही वसीम की हत्या की है, वसीम मेरा प्रेमी था और मैंने उसको मार दिया, मैंने ही टुकड़े किए हैं अपने प्रेमी राजा के साथ मिलकर। पुलिस हैरान हो जाती है कि मैं सत्रह साल की लड़की, इसने टुकड़े कैसे कर दिए और जो वसीम था ये कैसा प्रेमी था, हत्या क्यों की, क्या मसला था। जब पुलिस रेहाना से सख्ती से और शुरू से पूछती है कि शुरू से कहानी के बताओ क्या मसला है, तो रेहाना बताती है कि जब वो 2021 था तब उसके परिवार ने उसको बेदखल कर दिया था, वो नशा वगैरह करती थी और लड़कों के साथ उसके संबंध थे। तभी उसकी मुलाकात ट्रेन में सफ़र करते हुए जब वो राउरकेला जा रही थी तो वहीं पर उसके साथ वसीम से होती है। वसीम से ट्रेन में उसकी जान पहचान होती है। वसीम उसको बताता है कि वो दुबई में रहता है, दुबई में जॉब करता है, रांची का रहने वाला है और फ़ोन नंबर एक दूसरे को दोनों दे देते हैं और वसीम दुबई चला जाता है। और ये जो रेहाना थी ये वहाँ से निकलने के बाद फिर एक कमरा किराए पर लेती है। कमरे लेने के बाद इसका राजा प्रेमी बनता है। राजा से ये बातचीत करती थी। राजा कसाई था, कसाई का राजा काम करता था, थोड़े बहुत पैसे लाता था और ये राजा के साथ लिव इन में रहने लगती है। लेकिन दूसरी तरफ इसकी वसीम से ही बातचीत बातचीत चल रही थी और वसीम से ये पैसे लिया करती थी, कभी पाँच हज़ार कभी दस हज़ार। वसीम इससे प्यार करने लगा था। वसीम के परिवार वालों ने ये बताया कि वसीम बहुत सीधा सच्चा नेक इंसान था और वो रेहाना से प्यार करता था। रेहाना जब भी उससे मांगती पैसे, फ़ौरन दस हज़ार पंद्रह हज़ार रेहाना को कपड़े लेने होते, वसीम फ़ौरन ट्रांसफ़र कर देता। क्योंकि जब पुलिस ने वसीम और रेहाना का अकाउंट चेक किया तो उसमें लगभग तीन सालों के अंदर छः लाख रुपए रेहाना के पास वो ट्रांसफ़र कर चुका था, जो सिर्फ रेहाना के अकाउंट पर आए थे और बाकी इधर उधर ट्रांसफ़र करना वो अलग चीज़ है। तो रेहाना से प्रेम कहानी बराबर चल रही थी, रेहाना खूब पैसे ले रही थी। लेकिन इसी बीच रेहाना को दिमाग में आइडिया आता है कि जब वसीम इतने सारे पैसे उसको दे चुका है तो उसके अकाउंट में कितने पैसे होंगे। और ये बात वो अपने प्रेमी राजा को बताती है, क्योंकि वो लोग नशा करते थे और उन लोगों के लिए ये पैसे भी कम लग रहे थे। दोनों नशा करते थे और एक दूसरे के साथ रहते थे, यही सब कुछ काम था। कई लड़कों को रेहाना दिन भर में तीन चार लड़कों को फंसा कर उनसे पैसे वसूलती थी, ऐसे ही कर कर। तो इनके दिमाग में आता है कि थोड़े थोड़े हम इधर उधर से पैसे लेते हैं, क्या फ़ायदा, वसीम को बुलाते हैं और वसीम के अकाउंट में जितने भी पैसे होंगे सब हम ले लेंगे और वसीम की हत्या कर देंगे। ये प्लानिंग थी। और वसीम से रेहाना बोलती है कि मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ, मेरा रूम है, यहीं पर आकर रुकना, हम लोग साथ में रहेंगे, लेकिन अपने परिवार को बताना मत, चुपके से तुम आ जाना, क्योंकि परिवार तुमसे पूछेगा तुम कहाँ जा रहे हो कहाँ नहीं जा रहे। और ये बात के लिए वसीम मान जाता है। और एक जुलाई को वसीम दुबई से सऊदी पहुंचता है और सऊदी से दिल्ली, पहले एरोप्लेन से दिल्ली में आता है और दिल्ली से उतरने के बाद फिर ये रांची पहुंचता है और रांची से ट्रेन से वसीम बिलासपुर पहुंचता है और जैसे ही बिलासपुर पहुंचता है दो जुलाई को तो रेहाना अपने प्रेमी राजा के साथ एक टैक्सी करती है, टैक्सी लेकर बिलासपुर पहुंचती है, वहां से वसीम को रिसीव करती है। वसीम को बताती है कि राजा मेरा दोस्त है, तुम्हारी हेल्प के लिए आया है और वसीम का सारा सामान कार में रखती है और वापस अपने जो किराए का मकान था वहीं पर ले आती है। वसीम को उतारते हैं ही लोग ऊपर कमरे में लेकर आते हैं, उसके लिए खाना लगाया जाता है। वसीम अभी तक बिल्कुल बेखबर था कि उसकी मौत यहाँ पर उसका इंतज़ार कर रही है, यहाँ पर वो मरने वाला है। और जैसी प्लानिंग इस रेहाना ने कर रखी थी, जब रात का टाइम होता है वसीम उससे बातचीत कर रहा होता है तो वहीं राजा पीछे से बांका लेकर वसीम की गर्दन पर मारता है। वसीम जैसे ही ज़मीन पर गिरता है, फड़फड़ाता है, फ़ौरन रेहाना उसके पैरों को पकड़ लेती है और वसीम और वसीम की गर्दन पर राजा ताबड़तोड़ वार करता है और उसका सर धड़ से अलग कर देता है। अब ये लोग उसको मार देते हैं। मारने के बाद सबसे पहले रेहाना वसीम का फ़ोन उठाती है क्योंकि उसको सारे पासवर्ड, सारा सब कुछ पता था, इसलिए फ़ौरन वो पासवर्ड को खोलती है और बैंक के अकाउंट चेक करती है कि आखिर वसीम के अकाउंट में कितने पैसे हैं। तो एक लाख अस्सी हज़ार रुपये देखकर इनका मूड ख़राब हो जाता है क्योंकि इनको उम्मीद थी कि बीस तीस लाख रुपए तो कम से कम होंगे वसीम के अकाउंट में, लेकिन एक लाख अस्सी देखकर दिमाग ख़राब होता है। फ़ौरन इन पैसों को ट्रांसफ़र करते हैं, ये लोग अपने फ़ोन में लेते हैं और फ़ोन में लेने के बाद बाज़ार जाते हैं। तीन जुलाई को लाश वहीं पर पड़ी हुई थी। तीन जुलाई को आरी वगैरह बाकी लेकर आते हैं, नया फ़ोन ख़रीदते हैं। अब इनका दिमाग ख़राब था और दूसरी तरफ इनको लाश छिपानी थी, इसीलिए इन्होंने प्लानिंग की कि टुकड़े करेंगे और फिर ये टुकड़े करना शुरू करते हैं। ये टुकड़े बराबर करते हैं और इन टुकड़ों को ले जाकर जो बड़ा वहाँ का जो मिनी माता डैम है, पूरे प्रदेश का सबसे बड़ा, वहाँ पर ले जाकर ये फेंक रहे थे। थोड़े थोड़े टुकड़े ले जाकर फेंक रहे थे, सब टुकड़े इन्होंने फेंक दिए थे। लेकिन आखिर में जब ये एक स्कूल बैग में टुकड़े लेकर रात को जा रहे थे तो सामने पुलिस की पेट्रोलिंग करती हुई कार दिख जाती है। पुलिस की कार को अपने पास आता हुआ देखकर ये परेशान हो जाते हैं और बैग को वहीं साइड में फेंक देते हैं। पुलिस वाले इनसे पूछताछ करते हैं, पुलिस को लगता है गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है, जाने दो, और पुलिस जाने देती है। अगर पुलिस उस दिन ठीक से पूछताछ करती तो ये उसी दिन पकड़ जाते, लेकिन उस दिन वहाँ से निकल जाते हैं। और जो इन्होंने बैग फेंका था, अगर ये बैग गलती से वहाँ पर ना फेंकते, उसी डैम में जो झील बड़ी बड़ी नदियाँ हैं वहाँ पर ले जा गई डैम में फेंकते, तो शायद पुलिस इनको नहीं पकड़ पाती और इनका पता भी नहीं चलता। पुलिस और टुकड़ों को ढूंढती है लेकिन और टुकड़े नहीं मिलते और इन्होंने पूरी लाश के टुकड़े ठिकाने लगा दिए थे। सिर्फ वही टुकड़ा मिला और उसमें पासपोर्ट की एक फ़ोटो सी फ़ोटो की वजह से वसीम की पता चल चुका और ये दोनों कातिल पकड़े गए। वहीं पुलिस ने पकड़ लिया, इन लोगों को उठाकर जेल भेज दिया। लेकिन हैरानी की बात देखी कि सत्रह साल की लड़की कैसे कातिल बन गई, और अगर ये परिवार के साथ रहती होती तो शायद इतनी बड़ी कातिल ना बनती और इतना बड़ा कत्ल की घटना को भी अंजाम ना देती। आप इस घटना पर क्या बोलना चाहेंगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और नीचे।